क्या आपका भी कभी ऐसा मन होता है कि वो टेस्टी सा Samosa जो हलवाई बनाते हैं उसे हम खुद बना के देखें? होता है ना? तो बस आज की वीडियो आपको लास्ट तक देखनी है, सभी टिप्स वही टेस्टी से समोसे बनाने के आज आपको मिलने वाले हैं। तो स्वागत है आपका HIMACHALI HEALTHY KITCHEN में। आइए देखते हैं कि ये टेस्टी सा Samosa हलवाई स्टाइल कैसे कैसे बनता है, किन किन चीज़ों से बनता है। तो आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे आप नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। आइए देखें किन किन चीज़ों से बनेगा। ये देखिए यहाँ पे मैंने आलू लिए हैं, इन्हें मैंने तीन विसल आने तक उबाल लिया था। उसके बाद छिलका निकाल के इनको छोटे बड़े पीसेस में इनको मैंने हाथ से ही मैश किया है। यहाँ लिया है मैदा, साथ में लिया है एक चम्मच मैंने देसी घी का। इस देसी घी से हम इस मैदे में मोयन लगाएंगे, जिससे कि बहुत ही टेस्टी बनता है Samosa. आप देसी घी लेके देखिएगा, यहाँ पे जितना मैदा है उस हिसाब से हमने यहाँ पे बड़े वाली चम्मच एक नमक की ले ली है, आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी ले सकते हो। अब लिया है मैंने यहाँ तीखा, जो कि समोसे की जान होता है, जब तक चटपटा ना बने Samosa मज़ा ही नहीं आता है। तो मैंने दो चम्मच यहाँ लिए हैं, ज़्यादा क्वांटिटी कुछ ली है। साथ में यहाँ आप अपने हिसाब से इसे ज़्यादा कम ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, आप कम खाते हो तीखा तो कम भी लिया जा सकता है। अब ली है कुछ हल्दी, जो कि मैंने चम्मच का चौथाई हिस्सा ही लिया है यहाँ पे। साथ ही यहाँ छः सात लहसुन की कलियाँ, जो कि बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है समोसे में, उन्हें मैंने पीस लिया था। तो बहुत ही गजब का इसका टेस्ट आता है, डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। ये सूखा हुआ साबुत धनिया लिया है मैंने, ये भी बड़ा अच्छा टेस्ट देता है। साथ में ली है कुछ अजवाइन मैंने, अजवाइन भी बहुत ही अच्छा टेस्ट भी देती है, इसे हम मैदे में डालेंगे, साथ में डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है। कुछ हींग भी ली है, इसकी एक चुटकी हम डाल देंगे समोसे में, तो ये भी डाइजेशन के लिए अच्छी होती है। अजवाइन भी, दोनों ही चीज़ें टेस्ट भी अच्छा देती है, साथ में डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है। यहाँ कुछ ताज़ा धनिया मैंने काट के ले लिया है, इसका भी अपना एक अलग स्वाद है। अब लिया है कुछ पानी यहाँ पे, जितना यूज़ होगा उतना हम डालेंगे। तो सबसे पहले हम जो मैदा है उसका अच्छा सा डो हमने लगाना है। मैदे के लिए हमें बस अभी कुछ नमक चाहिए, कुछ अजवाइन चाहिए, साथ में घी चाहिए, बस यही चीज़ों से हमने डो बनाना है। बाकी चीज़ें सभी बाद में फिलिंग के लिए जो आलू बनेंगे उसके लिए ही चाहिए होंगी। तो पहले इसका डो लगा लेते हैं।
ये देखिए, कोई भी आप थाली प्लेट जो भी आप लेना चाहे ले ले आप, उसमें हमने मैदे को गूंदना है। मैदा ले लिया, अजवाइन डालेंगे इसमें हल्का सा। देखिए ऐसे हाथ से मैं इसको हल्का सा घिस के डालूँगी, इससे क्या होता है बहुत ही अच्छी खुशबू अजवाइन की आती है। मिला देंगे इसे। अब डाल देंगे इसमें कुछ नमक, जो कि चम्मच का चौथाई हिस्सा ही हमने यहाँ डालना है, बाकी हम बाद में फिलिंग में यानी कि आलूओं में डालेंगे। यहाँ पे कुछ नमक डालना चाहिए ताकि तो जो जो स्किन होती है ना समोसे की, उसमें भी टेस्ट आ जाए। अब जो हमने एक चम्मच लिया था घी का, वो भी हम ले लेंगे। मोयन लगा देंगे सभी जगह अच्छे से। ये इसका आपको पहले, सबसे पहले आपने यही ध्यान देना है कि ये अच्छे से लगा हुआ होना चाहिए। जब हम ऐसे आटा मुट्ठी में बांधे तो ऐसे ये देखिए इसकी एक लड्डू टाइप बनना चाहिए। अब डालेंगे पानी, जो कि ज़्यादा क्वांटिटी एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालनी है। देखिए बस इतना इतना पानी डालते जाना है, गूंथते जाना है, एक सॉफ्ट डो हमने लगाना है ऐसे ही पानी डालते हुए। बस ये कुछ टिप्स है आपके लिए कि मोयन कैसे लगाना है, पानी कैसे डालना है, बस इन चीज़ों का ध्यान दीजिए आप, आप बहुत ही टेस्टी समोसा बना सकते हो। अभी आगे भी आपके लिए कुछ टिप्स है, देखते जाइए आप वीडियो को। बहुत काम की वीडियो है, जिसने समोसा जिसको पसंद है या जो बनाना चाहते हैं। ये देखिए मैंने ऐसे ही पानी डालते हुए देखिए यहाँ पे डो लगा लिया है, जो कि ना बहुत सॉफ्ट होना चाहिए ना ज़्यादा हार्ड होना चाहिए। देखिए ऐसा ही होना चाहिए। बहुत कम पानी यूज़ हुआ है, आधा ही कप लिया था उसमें से भी कुछ बच गया है, ज़्यादा पानी यूज़ नहीं होता है इसमें। अब हम आटे को ढक देंगे पाँच मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तब तक हम फिलिंग बना लेते हैं। गैस को चला दिया, गैस पे पैन लगाया है, दो ढाई चम्मच इसमें मैंने तेल के डाल दिए। इसमें सबसे पहले हींग की चुटकी डाल दी। हींग जैसे ही लगे कि इसकी खुशबू आ गई, पक गया, वैसे ही सूखा धनिया डाल देंगे। इसे भी हम सेक लेंगे। देखिए अब डाल देंगे लहसुन, बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है लहसुन इसमें। अब आई इसमें अब डालेंगे जी तीखा, जो कि है समोसे की जान। इसे भी हल्का सा पकाएंगे। अब हल्दी, अब नमक डाल देंगे, जो कि चम्मच, एक चम्मच लिया था उसमें से हमने कुछ नमक पहले फिर उसमें आटे में डाल दिया था। अब आलू डाल दिए, मसाले मिला लेंगे इसमें अच्छे से। ये देखिए अच्छे से आलूओं की जो स्टफिंग है अच्छे से बन गई है।
अब इसमें कटा हुआ धनिया डाल देंगे। बहुत कम चीज़ें हैं देखिए, तो सभी के किचन में होती है। इसे ठंडा होने देते हैं, तब तक हम अपना आटा देख लेते हैं। ये देखिए, हल्का सा हाथ में तेल लगाएंगे, चला लेंगे इस आटे को, गूंद लेंगे यानी कि आधा मिनट के लिए अच्छे से गूंद लेंगे इसे। ये देखिए, आटे को हमने अच्छे से गूंद लिया। निकाल देते हैं इसे किसी टिफ़िन में। यहाँ पे जो हमने आलूओं की स्टफिंग बनाई है वो भी ठंडी हो गई है। ये लिया है कुछ पानी, जो कि मैं बताऊंगी कि कहाँ यूज़ होगा ये पानी। अब इसमें से एक छोटे लड्डू टाइप का निकाल लेंगे आटा। बाकी आटे को हम ढक देंगे ताकि वो सूख ना जाए। अब ले लेंगे हम चकला, उस पर मैंने हल्का सा तेल लगा दिया है ताकि चिपके ना इस पर आटा। अब इसको बेल लेंगे हम। ये देखिए ऐसे, इसको हमने गोल नहीं बेलना है। ये देखिए ऐसे हमने इसको गोल बेलना है इस स्टाइल में। देखिए, तभी जो समोसे की जो शेप है वो बहुत अच्छी आ पाती है। जितना हो सके एक जैसा हमने बनाना है, कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं होना चाहिए। ये जो हमने चपाती टाइप इसकी बनाई है, लेकिन शेप बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए। बन गया ये। इतनी इसकी थिकनेस होनी चाहिए, बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए, बहुत मोटा भी नहीं। अब बीच से इसको हम काटेंगे क्योंकि इसके दो समोसे बनेंगे। ये देख लीजिए, काट लिया। अब यहाँ पे पानी लगाएंगे, जहाँ से हमने इसको काटा था ना वो वाली साइड पानी लगाना है, ये भी ध्यान दीजिएगा आप। देखिए अब इसको किया ऐसे फोल्ड, यहाँ से इसको, अब इसको चिपका देंगे अच्छे से ताकि ये तेल में ना खुले। पानी इसलिए लगाना है, नहीं तो क्या होता है, पानी नहीं लगाते हैं ना जब हम तलते हैं समोसा तो वो खुल सकता है। अब स्टफिंग डालेंगे हम। मैं इसमें तीन तीन चम्मच स्टफिंग के डालूंगी क्योंकि स्टफिंग से ही तो टेस्ट आता है ना। दबा दबा के इसमें स्टफिंग डाल दी। अब यहाँ पे भी हम इसको हमने चिपकाना है ना, तो इसमें भी हम पानी लगा देंगे। अब ऐसे देखिए, जैसे हलवाई स्टाइल आपने बिल्कुल बनाना है। देखिए ऐसे इसमें एक प्लेट हम डालेंगे, ऐसे फोल्ड किया, साथ में जो जहाँ से हमने इसको चिपकाया था ना वहाँ इसको इसके साथ ही चिपका देंगे। अब इस सभी को अच्छे से बंद किया, ये हलवाई स्टाइल बन जाता है। देखिए बिल्कुल ऐसे होते हैं ना हलवाइयों के समोसे। देखिए बन गया, कितनी अच्छी शेप आई है। ये देखिए इसे बना लिया हमने।
शायद आपको समझ आया होगा, नहीं तो मैं आपको भी एक सिखा देती हूँ। अब ये वाला ले लेंगे। यहाँ पानी लगाना है जहाँ से हमने चाकू से इसे काटा था। ये ध्यान देना है आपने, तभी इसकी शेप अच्छे से आएगी। पानी लगा के इसको चिपका देंगे जैसे हमने पहले चिपकाया था। चिपका दिया अच्छे से ताकि ये खुले ना। ये देखिए ऐसे। अब इसमें डाल देंगे आलूओं की स्टफिंग। काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा मैंने इसमें स्टफिंग डाली है। स्टफिंग डालने के बाद हल्का सा इसे हम हाथों से दबा देंगे। ये देखिए, ज़्यादा स्टफिंग डालनी हो तो हल्का सा दबा सकते हैं इसे ऐसे। अब इसमें भी बिल्कुल वैसे ही पानी लगा देंगे ताकि ये चिपक जाए अच्छे से। प्लेट डालेंगे, आप चाहे तो इसे ऐसे भी चिपका सकते हो सिंपली। मैं हल्की सी इसमें बिल्कुल हलवाई स्टाइल बनाने के लिए देखिए ऐसे फोल्ड किया, ऐसे चिपकाया, साथ में इसके साथ भी चिपका दिया। ये देखिए, उसके बाद सभी जगह से अच्छे से बंद किया इसको। ये देखिए, ये भी बन गया भाई, है ना बिल्कुल हलवाइयों के जैसे समोसे। ये देखिए दो बना लिए मैंने, तो बस ऐसे ही सभी को बना लेती हूँ। यहाँ सभी समोसे मैंने बना लिए हैं, बहुत ही अच्छी शेप आई है। आइए तलते हैं इन्हें। गैस पे मैंने तेल लगा दिया। सबसे ज़्यादा ध्यान आपने यहाँ देना है क्योंकि यहाँ से समोसा गलत हो सकता है भाई आपका। ये देखिए समोसा डाला, कोई हलचल नहीं है तेल में, यानी कि हमें तेल को बहुत ही धीमी आंच पे पकाना है समोसे को। जो तेल है वो बहुत ही मतलब बिल्कुल हल्का सा सेक आना चाहिए जब हम इसमें हाथ लगाएं। सबसे ज़्यादा ध्यान यहाँ पे देना है। आप देख सकते हो जब मैंने इसमें समोसा डाला तो कोई इसमें से बबल नहीं निकले एकदम से। देखिए बिल्कुल कम हलचल होने लगी है इसमें अब अब नीचे, क्योंकि एकदम से हम इसमें ज़्यादा तेज़ तेल में इसे समोसे को डाल देंगे तो क्या होता है, समोसे पे बबल टाइप आ जाते हैं, उसकी जो स्किन है वो खिंची खिंची सी होती है जब हम खाते हैं। मैक्सिमम वही शिकायत आती है जब हम बनाते हैं। यहाँ तक हम ठीक बना देते हैं लेकिन यहाँ दिक्कत हो जाती है। तो देखिए अभी इनको पकते हुए कोई एक मिनट का टाइम हो गया, एक डेढ़ मिनट का मैंने इनको पलट भी लिया है। अब जाके तेल में हमें बबल दिखने लगे हैं। इस चीज़ का आपने ध्यान देना है। एक मिनट के लिए इनको बहुत ही कम आंच के तेल पे इनको हमने सेकना है। आपने कोई ऐसा तेल लिया हो जिसे पहले पकाना है तो आप पहले उसे पका लें अच्छे से, उसके बाद उसे कुछ ठंडा होने दीजिएगा।
ये बहुत ही मेन पॉइंट है। अब हम इसे अलटते पलटते पाँच मिनट तक इन समोसों को हमने सेकना है। ये चीज़ भी आप भूलिएगा मत, पेशेंस का काम है यहाँ पे कुछ, लेकिन बहुत ही टेस्टी समोसा आपने खाना है तो पाँच मिनट तक अलटते पलटते हुए इन्हें बनाइएगा। आप देखिएगा क्या टेस्टी समोसा, क्या देखने में समोसा लगेगा। बहुत ही बहुत ही टेस्टी होने के साथ साथ देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल होने वाले हैं ये समोसे। यहाँ लेकिन आपने जितना भी मैंने बताया उनको फॉलो कीजिएगा। पाँच मिनट का टाइम होने वाला है। ये देखिए, पाँच मिनट के बाद बनेंगे समोसे बिल्कुल Halwai Style. आपको देखने से ही लगेगा कि जो इनकी स्किन है, देखिए कितने अच्छे से बन पाए। मुझे तो बोलते बोलते ही मुंह में पानी आ गया इनको देख के ही। देखिए आप, बहुत ही अच्छे बने हैं। लेकिन ये है पेशेंस का काम। जब आप इनको पाँच मिनट तक बिल्कुल लो आंच पे सेकेंगे तब ये बनने वाले हैं आपके ऐसे। झटपट में आप सोचेंगे कि हम एक मिनट या अब हमने दो मिनट इनको सेकना, तब नहीं बन पाएंगी, वो बात नहीं आएगी। देखिए आ गया ना मुंह में आपके भी पानी। वाह वाह वाह। देखिए यहाँ प्लेट में निकाल लिया मैंने। बहुत ही टेस्टी ये समोसे बने हैं। अब मुझसे ज़्यादा वेट भी नहीं होता है क्योंकि समोसा ठंडा हो जाए ना तो मज़ा नहीं आ पाता है, इसलिए मैं तो इसे फटाफट से खाने वाली हूँ। तो आप लोग भी बस, आपको आज तो समोसे बनाने आ गए ना, तो बस झटपट से आप भी बना दीजिए इन्हें। लेकिन आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, अपने जानने वालों में, दोस्तों में शेयर कीजिएगा वीडियो को। चैनल पे नए होंगे सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। अब मिलेंगे एक नई डिश के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।